Hello everyone, a very good evening to all of you guys. So students, as you know, compound interest की क्लास हमारी चल रही थी। इसी के रिगार्डिंग मैंने लास्ट क्लास में आपको कुछ पैटर्न के क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, उसी चीज़ को आज कंटिन्यू करेंगे। आज हम लोग जो है वो देखेंगे बेसिकली Simple Interest और Compound Interest के क्वेश्चन मिक्स होके कैसे आते हैं, उनको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, तो स्टार्ट करने से पहले जो बच्चे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ आप बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए ताकि आने वाली जो वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन टाइमली आप तक पहुंचती रहे। ठीक है, तो जिन बच्चों ने ऑली बोर्ड का सेकंड मॉक टेस्ट अभी तक नहीं दिया है वो जल्दी से उस टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे रिवीजन करने के बाद, क्योंकि थर्ड मॉक टेस्ट जो आपने देना है वो आपने टेंथ ऑफ मई को देना है। ठीक है, मॉक टेस्ट देने से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है, आपको पता चलता है कि कौन से टॉपिक्स हैं जिसमें आप थोड़ा लैक कर रहे हो, कौन से टॉपिक आपके अच्छे हैं, किन टॉपिक्स को बार बार पढ़ने की ज़रूरत है। तो स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन के साथ। ये क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए थे, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आपका क्वेश्चन नंबर वन। ठीक है, ये वाला, इसमें देखो यहाँ पे क्वेश्चन में एक चीज़ क्या है, आज पूरा का पूरा जो टॉपिक है वो इसी के ऊपर बेस्ड रहेगा। ठीक है, क्या रहा है, the difference in simple interest and compound interest. पहले जो क्वेश्चंस थे स्टूडेंट्स हमारे पास, उसमें या तो सिंपल के बारे में बात करते थे या Compound Interest के बारे में बात करते थे। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, सेम क्वेश्चन के अंदर सिंपल और Compound Interest को मिक्स किया जा रहा है। और मैंने पहले भी आपको बताया था, मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि जो क्वेश्चन आपका बनेगा वो इसी तरह से बनेगा, या तो दो साल का डिफरेंस पूछेगा सिंपल और कंपाउंड का, इसके बेसिस पे क्वेश्चन आ सकता है, या फिर आपका तीन साल के बेसिस पे डिफरेंस के बेसिस पे क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है आपका, ये कह रहा है आपको डिफरेंस दे दिया उसने सीधे सीधे, the difference in simple interest and compound interest on a certain sum of money in two years at ten percent per annum is fifty, the sum is. तो हमें क्या बताना है कि कितना प्रिंसिपल जो है, कितना पैसा जो है वो इन्वेस्ट किया गया था। करने के दो चार तरीके हैं। सबसे पहला तरीका जो हमने अभी तक सीखा है, पहले हम उसकी बात करेंगे क्योंकि इससे आपको क्लियर हो जाएगी चीज़ें। ठीक है, इसके फॉर्मूले से भी इसको कर सकते हैं, लेकिन हम लोग फॉर्मूला बाद में देखेंगे, पहले हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे, इसके पीछे कॉन्सेप्ट है क्या। देखो स्टूडेंट्स, दस परसेंट पर एनम है और दो साल की बात हो रही है। Simple Interest में क्या होता है, अगर दस परसेंट आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसका मतलब होता है एक साल का ब्याज, और ये हर साल बराबर रहता है, तो दो साल में कितना परसेंट हमें इंटरेस्ट मिल जाएगा स्टूडेंट्स, हमें मिल जाएगा टेन टू ज़ा ट्वेंटी परसेंट। ये बात समझ आ गई? कमेंट बॉक्स में लिख दो सर समझ आ गई। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखेंगे Compound Interest. अब Compound Interest में क्या होता है, Compound Interest में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, टेन परसेंट, बट ये हर साल बराबर नहीं होता। तो मैंने आपको एक फॉर्मूला कराया था दो साल का निकालने के लिए, कैसे आप लोग निकाल सकते हैं A plus B plus A B by hundred. ठीक है, ए आपने टेन परसेंट लेना है, बी भी टेन परसेंट लेना है, क्योंकि हर साल इंटरेस्ट रेट क्या है, सेम, दस दस परसेंट बढ़ रहा है। तो ए में जब मैं टेन रखूंगा, ठीक है, बी की वैल्यू जब हम लोग टेन लेंगे तो ये हमारा कितना परसेंट इंटरेस्ट निकल के आ जाएगा, ये हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। ये कितना बन गया स्टूडेंट, दस और दस बीस, जीरो से ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे, ये बन गया इक्कीस परसेंट। यहाँ से आपने बड़े ध्यान से समझना है, ठीक है, कि यहाँ पे आपको जो वैल्यू दी गई है, डिफरेंस आपको दिया गया है, वो आपको कौन सी वैल्यू दी गई है, ठीक है, वो आपको कौन सी वैल्यू दी गई है, ये आप लोगों ने यहाँ से देखना है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए बीस परसेंट आपको यहाँ पे क्या मिला है स्टूडेंट्स, Simple Interest, है ना, और कंपाउंड कितना मिला है, इक्कीस परसेंट। अब ये बात तो आपको क्लियर है कि चाहे Simple Interest हो चाहे Compound Interest, ये हमेशा किसके ऊपर कैलकुलेट किए जाते हैं, प्रिंसिपल के ऊपर, ठीक है, प्रिंसिपल के ऊपर कैलकुलेट किए जाते हैं। और प्रिंसिपल हमेशा कितना परसेंट मानते हैं हम लोग, हंड्रेड परसेंट। अब यहां से ध्यान से समझना कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है। अब आप देखो परसेंटेज में कितना फर्क है दोनों में, Simple Interest और Compound Interest में वन परसेंट। तो मैं लिख सकता हूं कि वन परसेंट जो है प्रिंसिपल का वो किसके बराबर है, क्वेश्चन में वैल्यू दी गई है पचास। देखो ये आपको डिफरेंस दिया गया था एग्जैक्ट में और ये हमारा डिफरेंस आ रहा है परसेंटेज में। तो हम लिख सकते हैं एक परसेंट जो है प्रिंसिपल का कितना है, पचास रुपए। ये बात सबको समझ आ गई होनी चाहिए, जिसको नहीं आई है कमेंट बॉक्स में लिख देना और इस कॉन्सेप्ट को बारह दोबारा से रिवाइज करना। अगले क्वेश्चन भी है तो उससे और क्लैरिटी आपकी बन जाएगी। तो यहाँ से बस आपको पी की वैल्यू निकालनी है, यहाँ से परसेंटेज का हंड्रेड नीचे आएगा, ये उधर जाएगा तो आपका प्रिंसिपल कितना निकल के आ जाएगा, five thousand. So option number C will be the right answer for this question. ये तरीका बेसिक तरीका है, कुछ बच्चे इस क्वेश्चन को निकालने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बीस सेकेंड लेंगे। कैसे, उनको पता है अच्छा दस परसेंट पर एनम है, Simple Interest दो साल में बीस परसेंट होगा, ठीक है। Compound Interest है दस, दस पे कैसे करेंगे, दस प्लस दस इंटू दस इंटू दस बाई हंड्रेड करेंगे, इक्कीस परसेंट। अच्छा एक परसेंट का डिफरेंस आ रहा है दोनों में, एक परसेंट किसका, प्रिंसिपल का। देखो सिंपल हो चाहे कंपाउंड हो, दोनों जो इंटरेस्ट है वो प्रिंसिपल पे कैलकुलेट किए जाते हैं, ये आप सबको पता है, ठीक है।
ये आपको पता है, दैट्स वाई आपने यहाँ पे क्या करना है, डायरेक्ट इसको इसके साथ इवेल्युएट करके लिख लेना है। ठीक है, बात समझ आ गई। तो आपका आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। अब हम देखते हैं एक फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, कई बार फॉर्मूला जो है वो इससे भी आसान तरीके से क्वेश्चन हम लोग निकाल सकते हैं। तो आप लोगों ने लिख लेना है डिफरेंस बिटवीन सिंपल, या इसे लिखो compound and simple interest for two years. दो साल का जब दिया गया हो तो आपका जो फॉर्मूला बनता है वो बनता है P into R by hundred का होल स्क्वायर। ये क्या है स्टूडेंट्स, ये डिफरेंस का फॉर्मूला है। एक फॉर्मूला आप लोग याद रख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं शॉर्ट में C I minus S I bracket में टू ईयर्स करके आप लोग इसको लिख सकते हैं P into R by hundred का होल स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला जब आप इस क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे तो ये क्वेश्चन और थोड़ा सा आसान बन जाएगा। प्रिंसिपल हमें निकालना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें दिया गया है टेन, सो टेन बाई हंड्रेड की पावर टू। ठीक है, किसके बराबर दिया गया था फिफ्टी, जीरो से कट गया जीरो, ये बन गया पी बाय टेन का स्क्वायर हो गया हंड्रेड इज इक्वल टू फिफ्टी। तो प्रिंसिपल हमारा निकल के क्या आ गया स्टूडेंट्स, फाइव थाउजेंड। ठीक है, प्रिंसिपल हमारा निकल के आ गया फाइव थाउजेंड। सो इस तरह से भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। मेरी सजेशन ये रहेगी, जब कभी भी आपको क्वेश्चन जो है दो साल का डिफरेंस के बारे में पूछा जाएगा तो आप लोग कोशिश करें सीधे फॉर्मूले से उसको सॉल्व करने की, क्योंकि फॉर्मूले से ये जो क्वेश्चन है थोड़ा आसान बन जाता है। ठीक है, बात समझ आ गई। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ठीक है, क्वेश्चन की जो क्वांटिटी है वो हम लोग स्टार्टिंग में कम कर रहे हैं क्योंकि मैं चाहता हूं आप लोग कॉन्सेप्ट एक बार सीख जाएं, उसके बाद जब हम लोग प्रैक्टिस सेट लाएंगे, डिफरेंट वैरायटी के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, then you will come to know each and every concept. ठीक है, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर। Yes, so question number two similar question दिख रहा है, the difference in simple interest and compound interest on a certain sum of money in two years at अठारह परसेंट पर एनम इज वन सिक्सटी टू। बात क्लियर हो गई? क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि डिफरेंस जो है सिंपल और Compound Interest का दो साल के लिए 18% रेट के ऊपर एक सौ बासठ है। तो हमने बताना है सम कितना था, प्रिंसिपल अमाउंट कितना था। दो तरीके, एक तो वही Simple Interest अगर परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे तो 36% बनेगा। आप इतना आप डायरेक्ट सोच सकते हैं, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ। 18 साल एक परसेंट, एक साल का 18% और दो का हो गया 36। कंपाउंड में A plus B plus A B by hundred. ठीक है, करना आपको इसको फॉर्मूले से ही है, बट स्टिल हम लोग, मैं आपको ये भी अलग भी कॉन्सेप्ट सिखा देता हूँ। 18 प्लस 18 प्लस 18 इंटू अट्ठारह बटे सौ, तो 18 का स्क्वायर बनेगा, ये होता है 324, अठारह अठारह छत्तीस, तो हम लोग इसको ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है, छत्तीस पॉइंट थ्री फोर। क्यों? क्योंकि हमें डिफरेंस निकालना होता है बाद में। तो यहाँ से एक चीज़ मैंने देख ली क्या, कि जो हमारा डिफरेंस है परसेंटेज में वो कितना परसेंट है, 3.24%। ये किसका लेंगे हमेशा, प्रिंसिपल का। कितना दिया गया है एग्जैक्ट वैल्यू में, 162, तो 162। तो यहाँ से प्रिंसिपल निकाल सकते हैं, ये बन जाएगा 324 बाय हंड्रेड इसका पॉइंट का आएगा और ये वाला 100 इसका परसेंटेज का आएगा 162। तो वैल्यू क्या बनेगी लास्ट में, 324 आएगा नीचे, ठीक है, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड। अब ये एक सौ बासठ को आप इससे काट सकते हैं, सोलह दूनी बत्तीस, डबल हो रहा है सीधा सीधा, टू से ये कट जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन। तो आंसर इसका भी क्या निकल के आएगा, ये निकल के आएगा आपका 5000, ठीक है। ये तरीका है परसेंटेज से निकालने का। स्टूडेंट्स आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि ये जो वैरायटी होती है ना क्वेश्चन की, अगर उस तरह का क्वेश्चन आपने पहले सॉल्व किया हो तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। और सिंपल और Compound Interest में सबसे ज़्यादा दिक्कत जो है वो यही क्वेश्चंस देते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने बड़े ध्यान से इसको समझ लेना है, दो तीन बार इस वीडियो को आपने देख लेना है। जो बच्चे बैंकिंग या एसएससी की तैयारी की हुई है जिन बच्चों ने, उनको मुझे लगता नहीं है इस टॉपिक में वैसे भी कोई दिक्कत होगी, पर जो बच्चे पहली बार इस टॉपिक को देखने जा रहे हैं तो आप इतना भी आप कर लेंगे ना, दो तीन बार इसको पढ़ लेंगे तो आराम से आप अपना क्वेश्चन सॉल्व करके आ जाएंगे, ठीक है। लेट्स सी फॉर्मूले से कैसे करना था, आप लोग खुद कर सकते हैं इसको फॉर्मूले से भाई। ओके, सो देखो हमें पता है डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, P into R by hundred का होल स्क्वायर। किसके बराबर दिया गया है 162। प्रिंसिपल हमें निकालनी है, रेट दी गई है अट्ठारह बटे सौ का होल स्क्वायर, ये बन गया 162। प्रिंसिपल इज इक्वल टू अट्ठारह का स्क्वायर हो गया स्टूडेंट 324, इसको अभी इधर ही रखते हैं, डिवाइडेड बाय हंड्रेड का स्क्वायर हो गया हंड्रेड इंटू हंड्रेड। तो सेम कैलकुलेशन बनती हुई दिखाई दे रही है, पी की वैल्यू आएगी एक सौ बासठ, तीन सौ चौबीस नीचे, हंड्रेड इंटू हंड्रेड। तो सेम कैलकुलेशन बन रही है, यहाँ से आप लोग आराम से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ये आपका बन जाएगा कितना, 5000। ठीक है स्टूडेंट्स, ये पैटर्न काफ़ी इंपॉर्टेंट पैटर्न है, मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ और मुझे पूरी पूरा यकीन है क्वेश्चन दो साल के डिफरेंस में से बना के ही आपको पूछा जाएगा, बट आपको हर एक पैटर्न को कवर करते हुए चलना है, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। यस, अब क्वेश्चन दो साल का ही पूछा गया है। The compound interest on a certain sum of money for two years is two thousand two hundred and eight and simple interest for the same rate same time at the same rate कितना 200। फाइंड द रेट परसेंटेज। ठीक है, यहां से देख के क्या चीजें समझ आ रही है पहले वो समझिए। Compound Interest आपको दो साल का ही है यहाँ पे क्वेश्चन, ठीक है, दो साल का दिया गया है दो सौ आठ रुपये। Simple Interest आपको दिया गया है 200, सेम टाइम के लिए सेम रेट के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग एक चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पे दोनों का डिफरेंस निकाल सकते हैं आराम से। सी आई और एस आई का डिफरेंस कितना है स्टूडेंट्स, एट, आठ, ठीक है।
क्लियर है बात? ओके, तो अब आपके पास टाइम है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सीधा फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पे, P into R by hundred का होल स्क्वायर किसके बराबर, आठ के बराबर दिया गया है। डिफरेंस हम निकाल सकते हैं, ठीक है। हमें क्या निकालनी है यहाँ पे, रेट की परसेंटेज, ठीक है, बट हमारे पास यहाँ पे प्रिंसिपल भी नहीं है, तो हम लोग यहाँ से पहले इसको स्विच करेंगे, थोड़ा सा प्रिंसिपल को देखने की कोशिश करते हैं यहाँ से कि कैसे इस यहाँ से सोच सकते हैं, ठीक है। ओके, लेट्स सी। तो हमें पता है Simple Interest दो साल में कितना मिला है हमें, 200। दो साल में कितना मिला है, 200, और एक साल में कितना मिला होगा, हंड्रेड रुपीज़। ये चीज़ हम लोग पता लगा सकते हैं स्टूडेंट्स, ये चीज़ पता लगा सकते हैं। एक साल में कितना मिला होगा, हंड्रेड रुपीज़। बात समझ आ गई आपको, ठीक है। अगर एक साल में हमें सौ रुपये ब्याज मिल रहा है तो आपको दो साल में Compound Interest कितना मिल रहा है, दो सौ आठ रुपये, दो सौ आठ रुपये। अब यहाँ से आप लोग डायरेक्ट एक कॉन्सेप्ट लगाएंगे, इसको सीखेंगे सभी बच्चे कि Compound Interest होता क्या है। बेसिकली Compound Interest के कॉन्सेप्ट से ये आंसर आपका आराम से निकल जाएगा, ठीक है। देखना कैसे Compound Interest हमारा होता है कि फर्स्ट ईयर में हमें कुछ इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है, उसके बाद सेकंड ईयर में उस पूरे अमाउंट के ऊपर जो हमें प्रिंसिपल है और जो हमारा क्या है, इंटरेस्ट है, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों पे हमें क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, और सेकंड ईयर में हमारा अमाउंट वो बन जाता है, मतलब इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। अब ये जो 200 है ये आपको दो साल में क्या मिला था, Simple Interest, ठीक है, और ये दो सौ आठ रुपये आपको क्या मिला है स्टूडेंट्स, Compound Interest. इसका मतलब पहले साल हमारा जो Compound Interest और Simple Interest होता है वो क्या होते हैं, इक्वल। बात को बड़े ध्यान से समझना, पहले साल Simple Interest और Compound Interest क्या होते हैं, इक्वल, ये आपको पता है। इसका मतलब पहले साल हमारा Simple Interest भी सौ रुपये था और Compound Interest भी सौ रुपये था। अब अगले साल में Simple Interest तो सेम रहना था और Compound Interest प्रिंसिपल पे इतना अमाउंट हमें मिलना ही था इंटरेस्ट। अब ये जो आठ रुपये मिले हैं ये हमें कहाँ से मिले हैं, ये आठ रुपये वो वाला अमाउंट है, वो पैसे हैं जो हमें इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट मिला है। पहले साल जो हमें सौ रुपया ब्याज मिला था, सौ रुपये जो हमें ब्याज मिला था उसके ऊपर इंटरेस्ट मिला है। तो हम रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ से। क्यों? क्योंकि Compound Interest में इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगता है। ये आठ रुपये किस रुपये पे ऊपर लगा हुआ है, ये पिछले साल के ब्याज के ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। तो पहले साल का सौ रुपये ब्याज था, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हंड्रेड और इनटू रेट निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो आपके पास क्या निकल के आ जाएगा, एट परसेंट, ठीक है। कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है, ध्यान से समझना, एक बार फिर रिपीट करता हूँ ताकि और ये क्लियर हो जाए आपको, ठीक है।
ओके, Compound Interest में और Simple Interest में पहले आपको समझना है फ़र्क क्या है, ठीक है। फ़र्क समझिए फिर देखना यहाँ से। Simple Interest Compound Interest पहले साल दोनों क्या रहते हैं, बराबर। और हमें पता है अगर Simple Interest दो साल का दो सौ रुपये है तो एक साल का सौ रुपये होगा, इसीलिए Compound Interest भी बराबर होगा, ठीक है। सेकंड, अगले साल में Simple Interest सेम रहता है, तो ये टोटल कितना हो गया हमारे पास, 200। अब यहाँ पे हमें कितने पैसे मिले, एक तो सौ रुपये ब्याज मिला, क्यों, जो हमें किसके ऊपर मिला होगा, प्रिंसिपल के ऊपर। जैसे Simple Interest पे मिल रहा है वैसे कंपाउंड पे भी मिलता है। अब इसके अलावा आठ रुपये हमें एक्स्ट्रा मिले, 208 है ना, ये जो आठ रुपये हमें सेकंड ईयर में मिले, ये किसके ऊपर मिला ब्याज, ये इस हंड्रेड रुपये के ऊपर मिला, ठीक है। और इसी से जो ये मिला है, तो यहाँ से रेट ऑफ इंटरेस्ट की अगर मैं बात करूं तो आठ रुपये ब्याज मिला है, किसके ऊपर, सौ रुपये के ऊपर। आठ रुपये ब्याज मिला है सौ रुपये के ऊपर। रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड से, क्यों, क्योंकि परसेंटेज निकालनी है। और जब जब परसेंटेज निकालनी हो हमें किससे वैल्यू को मल्टीप्लाई करना पड़ता है, एट से, हंड्रेड से, ठीक है। तो हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, वैल्यू आपके पास क्या बचेगी, एट परसेंट, ठीक है। इस क्वेश्चन को दो तीन बार देख लेना, इसको करने के और भी बड़े सारे तरीके होते हैं, बट मुझे लगता है ये तरीका आपके लिए सबसे बेस्ट बनेगा, ठीक है। क्लियर होगी बात, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Yes, so next question number four is the difference between compound interest and simple interest on a certain sum for two years at ten percent is twenty five, the sum is. तो ये क्वेश्चन तो अब आसान बन गया, इसको हम लोग दोनों तरीके से देख लेते हैं। स्टार्टिंग से ही पढ़ते आ रहे हैं, एक साइड Simple Interest एक साइड Compound Interest, क्योंकि डिफरेंस हमें दिया गया है। तो Simple Interest एक साल का दस परसेंट है, दो साल में कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, बीस परसेंट। कंपाउंड के लिए क्या करते हैं, A plus B plus A B by hundred, तो ten plus ten plus ten into ten by hundred, ठीक है। ये दस और दस हो गया बीस, बीस और ये एक हो गया इक्कीस। तो अब यहाँ से परसेंटेज में कितना डिफरेंस हमें मिल रहा है, परसेंटेज हमें कितना डिफरेंस मिल रहा है, एक परसेंट का। तो एक परसेंट ये हमेशा किसका होगा स्टूडेंट्स, प्रिंसिपल। क्यों, क्योंकि प्रिंसिपल पे ही Compound Interest और Simple Interest दोनों कैलकुलेट किए जाते हैं, ठीक है। तो one percent of principal is equal to twenty five, तो one by hundred into principal is equal to twenty five, तो प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू फाइव डबल जीरो। तो option B will be the right answer for this question. कुछ बच्चे ये भी सोच रहे हैं स्टूडेंट्स, इस इन क्वेश्चंस को करने के बड़े सारे तरीके होते हैं, टेबल फॉर्म होती है, चार्ट फॉर्म होती है, ठीक है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें JKSSB का एक क्वेश्चन आना है, हम उसके लिए इतना ज़्यादा इसको डिटेल में नहीं जाएंगे और जल्दी भी स्पीड में क्वेश्चन सॉल्व करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आपके पास अप्रोच होनी चाहिए कि आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ।
ठीक है, बात समझ आ गई। तो अगर फॉर्मूले से इस क्वेश्चन को करना होगा तो हम लोग कैसे करेंगे, P into R by hundred का होल स्क्वायर, किसके बराबर, 25 के बराबर। प्रिंसिपल आपको निकालनी है, रेट 10 है, 10 बाई हंड्रेड करेंगे यहाँ से का स्क्वायर, इससे ये कट जाएगा, ये बनेगा P by hundred is equal to twenty five, this implies P is equal to two five double zero. तो 2500 इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। स्टूडेंट्स आज की क्लास यहीं पे ख़त्म करेंगे। आज मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि आपको अगर दो साल के डिफरेंस के ऊपर क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो आप लोग उसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अपने नोट्स में आप लोग ये फॉर्मूला लिख लेंगे, परसेंटेज से कैसे डिफरेंस निकाल सकते हैं वो आप लोग इसमें से कर लेंगे। ठीक है, करने के बड़े सारे और भी तरीके होते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग आपको हम लोग सीखेंगे तीन साल का डिफरेंस। बस जो चार पांच लेक्चर आपके बनेंगे इसके बाहर क्वेश्चन आपका सिंपल और Compound Interest का नहीं आएगा, ये मैं आपको पक्की गारंटी दे सकता हूँ। ठीक है, दो साल वाला ये क्वेश्चन है, ये आप लोग होमवर्क में रख लीजिएगा। और यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालनी है। अब आपको ये क्वेश्चन जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको क्वेश्चन नंबर थ्री जो है ये भी अच्छे से समझ आ जाएगा। चलो इसको मैं करा ही देता हूँ आपको, लेट्स सी. ठीक है, Simple Interest किसी सम के ऊपर 150 है दो साल के लिए, ईयर्स आपने ध्यान रखना है। And the compound interest on the same sum at same rate for two years is 155। अब क्या हो रहा है, Compound Interest है और Simple Interest है। Simple Interest दो साल में कितना मिला है हमें, 150, तो इसका मतलब पहले साल 75, दूसरे साल भी 75। सिमिलर बात, क्योंकि Compound Interest पहले साल का बराबर होता है Simple Interest के, तो ये भी 75 मिला होगा। यहाँ कितना मिला है, 155। इसका मतलब सेकंड ईयर में 75 तो मिलना ही था क्योंकि पिछले प्रिंसिपल पे ये अमाउंट मिलेगा, और इसके साथ एक्स्ट्रा कितने मिले हैं हमें, हमें मिले हैं ये होगा डेढ़ सौ पाँच रुपये एक्स्ट्रा मिले। ठीक है, मैंने बताया था रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए ये जो पाँच रुपये हैं ये आपको समझना पड़ेगा ये कौन से पैसे हैं, कौन सा ये इंटरेस्ट है। ये जो पाँच रुपये हैं ये हमें प्रिंसिपल पे ना मिलके हमें किसके ऊपर मिले हैं, ये पहले साल के इंटरेस्ट के ऊपर मिले हैं। और इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट जब लग रहा है तो वो किस हिसाब से लगता है स्टूडेंट्स, वो लगता है जिस हिसाब का आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट हो उस क्वेश्चन में। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए पाँच रुपये ब्याज मिला है, किसके ऊपर मिला है, 75 के ऊपर। ये बेसिक फंडा है परसेंटेज का, है ना। परसेंटेज के लेक्चर्स अगर आपको देखने होंगे तो आप कहीं से भी देख सकते हैं, नहीं तो आप मेरे को एक बार मैसेज कर देना इस मेरे नंबर पे टेलीग्राम के ऊपर सेवन जीरो जीरो सिक्स सेवन, तो मैं आपको वहाँ पे एक वीडियो परसेंटेज की सेंड कर दूंगा। ठीक है, तो एक बार कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर हो जाता है। इनटू करते हैं हंड्रेड से, क्यों? क्योंकि परसेंटेज निकालने के लिए हमेशा कोई भी वैल्यू हंड्रेड के प्रपोर्शन में कितनी है हम लोग वो कैलकुलेट करते हैं। तो इसको काट सकते हैं, पाँच एकम पाँच, ये कटेगा यहाँ से फिफ्टीन से, फाइव से ये काटोगे ट्वेंटी से ये कटेगा थ्री से, तो आंसर क्या बन रहा है आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बीस बटे तीन percent. So option B will be the right answer, बीस बटे तीन परसेंट। बात समझ आ गई। अब आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर सिक्स को एक दो बार और सॉल्व करेंगे तो आपको ये दिमाग में पक्का पक्का फीड हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसके साथ टेलीग्राम चैनल हमारा ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा TRIPLE S का, वहाँ पे हर एक अपडेट आपको मिलती रहती है, पीडीएफ वगैरह। मेरा पर्सनल अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम पे सर्च करिएगा मैथ्स बाय शुभम शर्मा, तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ की जो अपडेट्स होती हैं, वीडियोस होती हैं, मैं वहाँ पे भी कई बार पोस्ट कर देता हूँ। तो thank you so much guys, God bless you all. Next lecture में हम लोग इन क्वेश्चंस को देखेंगे तीन साल का, और उसके साथ हम लोग अपने टॉपिक को ख़त्म करेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। God bless you all.